आज मैं आपको सबसे easy solution बताने वाली हूँ। I think आप में से किसी ने भी इंटरनेट पे इतना easy रेमेडी नहीं देखा होगा। Hi guys, welcome to my channel Shinny Roops. मेरा नाम है रूपा। मैं अपने चैनल पे skin care, hair care related videos, travel vlog, makeup videos post करती हूँ गाइज। तो अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट अच्छे लगते हैं then do subscribe. So guys, आपके बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि आप स्ट्रेच मार्क के ऊपर कोई वीडियो बनाओ। नॉर्मली स्ट्रेच मार्क बहुत सारे कारण से होते हैं। अगर आप प्रेग्नेंट थे और उसके बाद बेबी डिलीवर होने के बाद नॉर्मली स्ट्रेच मार्क हो जाते हैं, फिर सडनली अब आपने बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लिया था और उसके बाद आपने फिर से बहुत ज़्यादा वेट लॉस कर लिया है, उसके बाद भी स्ट्रेच मार्क का प्रॉब्लम होता है। तो स्ट्रेच मार्क के तो बहुत सारे कारण हैं और आज मैं आपको सबसे easy solution बताने वाली हूँ। I think आप में से किसी ने भी इंटरनेट पे इतना easy रेमेडी नहीं देखा होगा। तो अगर आपको जाना है वो रेमेडी ना, पूरा वीडियो देखो। It is going to be one of the easiest remedy. इसको आप ट्राई करके देख सकते हो, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो गाइज़, यहाँ पे जो प्रोसेस मैं आपको बताने वाली हूँ स्ट्रेच मार्क को रिमूव करने का, इसको मैंने दो प्रोसेस में डिवाइड किया है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस है, इसके लिए स्क्रब करना है, मतलब एक्सफोलिएट करना है। और एक्सफोलिएट करने के लिए आप घर में पिसी हुई चीनी को ले सकते हो या फिर दाल को पीस के भी आप ले सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर रेडीमेड लिया है। ये जो एक्सफोलिएटर आप देख रहे हो, ये जो स्क्रब यहाँ पे आप देख रहे हो, ये गुड वाइब्स का है, good vibes, good vibes rose and geranium scrub. तो इसको मैंने लिया है और सबसे पहले अपने आपके शरीर में जहाँ पे भी स्ट्रेच मार्क है वहाँ पे थोड़ा सा पानी छिड़क दीजिए और उसके बाद वहाँ पे अच्छे से एक स्क्रब लेकर अच्छे से स्क्रब कर लीजिए। स्क्रब करने के बाद इसको पोंछ दीजिए ठंडे पानी से और उसके बाद बारी आती है दूसरे स्टेप की। और दूसरे स्टेप में आपको जो चीज़ लगाना है वो हम में से हर किसी के घर में अवेलेबल है और इस ये हर किसी को पसंद है। I think पूरी दुनिया में हर किसी के पास ये वाला चीज़ है। आज मैं बात कर रही हूँ घी के। देसी घी बहुत ही काम की चीज़ होती है। ये बालों के लिए भी अच्छा होता है और स्किन के लिए भी अच्छा होता है। अगर आपको बहुत ही inexpensive वे में अपना स्ट्रेच मार्क को दूर करना है तो रसोई में रखा हुआ जो देसी घी है उसको थोड़ा सा लीजिए, आधा चम्मच, और आपके शरीर पे जहाँ पे स्ट्रेच मार्क का प्रॉब्लम है एक्सफोलिएट करने के बाद वहाँ पे लगा के हल्के हाथों से मसाज कीजिए चार से पाँच मिनट, ज़्यादा नहीं करना है, किसी के पास इतना टाइम भी नहीं है ना ज़्यादा करने का। तो थोड़ा लीजिए, थोड़ा थोड़ा करके इसको मसाज कीजिए। और अगर आपके पेट में स्ट्रेच स्ट्रेच मार्क है तो वहाँ पे कर सकते हो, अगर आपके हिप्स एरिया में है तो वहाँ पे कर सकते हो, पैर में है, पीठ में है, कहीं पे भी स्ट्रेच मार्क है वहाँ पे एक्सफोलिएट कर लीजिए अच्छे से। और उसके बाद घी को लीजिए और आपको कुछ नहीं मिलाना है, घी को गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है, घी के साथ और कुछ भी नहीं मिलाना है।
तो घी को लीजिए और अच्छे से एकदम ऐसे ऐसे करके, जब छोटे छोटे बच्चों को किया जाता है ना बचपन में ऐसे ऐसे करके मसाज, कुछ उस तरीके से आपको इसको लेकर मसाज करना है। घी थोड़ा सा स्टिकी और चिपचिपा होता है, तो हर दिन लगाना पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन आप इसको हर दिन अगर लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उस केस में आप नहाने से पहले इसको लगाओ। मैं सजेस्ट करूँगी हफ्ते में तीन दिन आप इसको लगाओ। नहाने से पहले स्क्रब कर लो, उसके बाद घी को लगा के अच्छे से मसाज कर लो। मसाज करके आधा घंटा वेट करो और उसके बाद आप जाके नहा लीजिए। और अगर आप इसको पूरी रात रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन क्या होता है ना कि चिपचिपाहट बहुत ज़्यादा होती है इन सारी चीज़ों में, तो इसीलिए हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता है ना इसको लगा के पूरी रात रखना। तो ये आपके कंफर्टेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है गाइस। अगर आप पूरी रात इसको रखने में कंफर्टेबल हो तो इसको पूरी रात रख सकते हो। अगर आपको थोड़ी सी चिपचिपाहट की या फिर स्मेल की प्रॉब्लम है तो इसको लगा के आप आधा घंटा या फिर एक घंटा या फिर दो घंटा, जितना टाइम आपके पास है उतना टाइम रखिए और उसके बाद इसको धो दीजिए। बॉडी वॉश ऐसे इसको अच्छे से वॉश कर दीजिए। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ये ना अच्छे से आपके बॉडी के अंदर घुसना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने लगा दिया फिर वॉश कर लिया तो फिर कोई काम का नहीं रहेगा। तो इसीलिए इसको लगा के अच्छे से मसाज करो और उसके बाद आधा घंटा एक घंटा वेट करो और उसके बाद वॉश कर दो। तो इसको आप ट्राई कीजिए, ट्राई करके अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। सो गाइज़, ये था मेरा आज का वीडियो स्ट्रेच मार्क के ऊपर। जिन्होंने मुझे कहा था कि यदि एक स्ट्रेच मार्क के लिए वीडियो बनाओ तो उनके लिए था ये मेरा वीडियो और इसको कोई भी ट्राई कर सकता है। That's all for today's video guys, और ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching and I will be back with another video. Till then bye.